अगर आपका Google AdSense pin आ गया है या फिर नहीं आया है और आ गया है तो आपको किस तरीके से वेरीफाई करना है, चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, अगर आपका एड्रेस पर अभी तक आपका Google AdSense pin नहीं आया है तो वो किस तरीके से आप मंगवा सकते हैं। इस पर मैंने पहले ही वीडियो बनाई है, तो उसे देखकर आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपका नहीं आया है तब, या फिर आप अप्लाई करने जा रहे हैं तब, ठीक है। तो आपको सही तरीके से आपको अप्लाई करना है और तभी आपके एड्रेस तक आपका जो Google AdSense pin है वो पहुंच पाएगा, ठीक है। एक्चुअली में हुआ क्या है, जैसे कि मैंने यहाँ पर अपना एड्रेस नहीं दिया था, यानी कि किसी दूसरे का एड्रेस दिया था, तो वो वहीं पर जाकर पिन पहुंचा था, ठीक है। अब भाई वेरीफाई मुझे यहाँ पर करना था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं फ़ोन लगाकर और वहाँ से उस कोड को पूछ लूँ, ठीक है। तो मैंने उस कोड को पूछ लिया है और मैं आपको इस वीडियो में पूरी तरीके से वेरीफाई करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको वेरीफाई करना चाहिए और अप्लाई किस तरीके से करना है Google AdSense के लिए। वो वीडियो मैंने पहले ही बना दी है, तो उस वीडियो को देखकर और आप अप्लाई कर सकते हैं। अब ऐसे में अगर आपका Google AdSense pin नहीं आया है अप्लाई करने के बावजूद भी, तो आपको यहाँ पर चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको 30 दिन बाद फिर आपको वहाँ पर यानी कि AdSense pin अप्लाई करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। और उसके बावजूद भी नहीं आता है तो आपको करना क्या है, जब भी आप अप्लाई करें और जहां पर आप एड्रेस डालते हैं वहां पर आपको ब्रैकेट लगाकर अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। इससे ये होता है जो डाकिया है वो एड्रेस पर नहीं पहुंच पाता है, तो आपको वहां पर कॉन्टैक्ट नंबर होगा उसमें पड़ा हुआ एड्रेस में, तो वो नंबर ही लगा लेगा, ठीक है। और आपसे बोल देगा कि जो आपका यहाँ पर Google AdSense pin है वो यहाँ पर है और आप वहाँ से जाके ले सकते हैं। एक्चुअली में यह है कि उसमें जो आपको मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन है वो आता नहीं है अलग से, ठीक है। तो आपको अपने एड्रेस के पीछे में ही अपना मोबाइल नंबर अटैच कर देना होता है। इससे यह है कि आपको जो Google AdSense pin है डाकिया आपसे कांटेक्ट कर सकता है आपके मोबाइल नंबर पर। और मैंने यहाँ पर दो मेरे पास यहाँ पर Google AdSense pin आए हैं और दोनों में ही मैंने अपना मोबाइल नंबर अटैच कर दिया है और उन्होंने जैसे ही उनके पास आया है तो उन्होंने मुझे डायरेक्ट ही अपने मोबाइल नंबर से ही कांटेक्ट किया है। तो ये सबसे अच्छा तरीका है, ठीक है। अगर आपके भी पास नहीं आया है तो आपको एक मंथ तक यहाँ पर इंतज़ार कर लेना है। उसमें तीन से चार वीक बताए जाते हैं, ठीक है, कि तीन से चार वीक के अंदर अंदर आपका जो पिन है वो पहुंच जाएगा आपके एड्रेस तक। अब फिर भी नहीं आया है तो आपको दोबारा अप्लाई करने का ऑप्शन आ जाएगा, आप वहां से अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद अगर आपका आ गया है तो किस तरीके से आपको यहाँ पर वेरीफाई करना है, चलिए जान लेते हैं।
जब भी आप अपने यूट्यूब चैनल की मेल से, ठीक है, आपको Google AdSense वेबसाइट पे जाएंगे और वहां पर आपको लॉगिन कर लेना है। बटन पर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको वहां पर कोड डालने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। जैसे ही आप कोड डाल देते हैं और वहां पर आप सबमिट कर देंगे तो जो आपका अकाउंट है वो वेरीफाई हो जाएगा, यानी कि उस कोड के लिए वहां पर एक्सेप्ट कर लेगा।
को आ रही।
कोड आपको सही तरीके से डालना है, सबमिट कर देना है और आपका अकाउंट है वो वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद में आती है bank account detail ऐड किस तरीके से करें जो पैसा है आपके खाते में पहुंच जाए, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको सही बैंक सिलेक्ट करना है, जैसे कि जो कि सब बड़ी बैंक हो, ठीक है, जैसे कि HDFC bank है, पंजाब नेशनल बैंक है, SBI है, तो इनमें आप खाता खुलवाएं, ठीक है। और इसी के साथ में वहाँ पर आपको एक कोड लेना होता है जिसे हम बोलते हैं स्विफ्ट कोड, ठीक है। जैसे कि वो कोड होता है 11 अंकों का, ठीक है, जैसे कि IN यानी कि इंडियन, ऐसे ही मिलकर वो 11 अंक मिलते हैं, तब हम उससे स्विफ्ट कोड बोलते हैं। और वो स्विफ्ट कोड को आपको वहाँ पर एंटर करना है और अपना अकाउंट और इसी के साथ में IFSC code तो वहाँ पर ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और आपको नेम डालना है, होल्डर नेम, जैसे कि अपने फादर्स की डिटेल्स, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको वहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद में जो आपका अकाउंट है वो भी वेरीफाई हो जाएगा और जैसे ही सौ डॉलर हो जाएंगे Google AdSense में, वो पैसा आपके bank account में पहुंच जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहां पर पैसे को अपने bank account में ले सकते हैं और इस तरीके से आप वेरीफाई कर सकते हैं। video अगर आपको अच्छी लगी तो video को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में।